में बात करेंगे। सबसे पहले बात की जाए तो जब हमारा मूंग दो पत्ते का रहता है तभी एक इल्ली आती है जिसे जाले वाली इल्ली कहते हैं काफ़ी किसान भाई, जो कि तम्बाकू इल्ली होती है। वो क्या करती है कि जो नई कोपल आने वाली होती है जिससे कि हमारी पहली तीन पत्तियाँ मूंग की निकलती है, उसके वहाँ पर एक जाला बना लेती है और उसमें करीब सौ से लेकर पचास तक के अंडे देती है और वो इल्ली जो है खाना चालू करती है। और इसकी जो मात्रा है वो काफ़ी ज़्यादा होती है और ये बहुत कम समय में पूरे एरिए को नुकसान पहुँचा देती है। इसलिए इस इल्ली को प्रबंधन के लिए आप हमेशा एक्टिव और ये जो पहला इल्ली का अटैक होता है, इससे हमारे सबसे ज़्यादा नुकसान होता है। अगर इस समय आप इल्लियों को अपनी फसल को खिला देते हैं तो करीब पंद्रह दिन आपके मूंग लेट हो जाते हैं, जो कि हमारे लिए काफ़ी नुकसान वाली बात है। इससे हमें दो तीन प्रकार के नुकसान होंगे, जैसे अगर उसमें बारिश जल्दी आ जाती है तो हमारी पूरी फसल ख़राब हो जाएगी। इसलिए इस समय हमें सबसे ज़्यादा एक्टिव रहना होगा और जैसे ही आठ से दस दिन के करीब हो हमारे मूँग को जब ऊँग आए तो उसके बाद आप इसमें तुरंत स्प्रे कराएँ। अब अगर बात की जाए कि अब हमें कौन सी चीज़ का स्प्रे करना चाहिए तो दवाइयों में बात की जाए तो काफ़ी किसान भाइयों को सलाह दी जाती है कि आप लेवेंडा साइलाथ्रिन डाल लो या फिर प्रोफेनोसाइफर डाल लो, लेकिन ये जो है दवाइयाँ गर्मी के समय में काम नहीं कर पाती है, इसलिए मैंने कुछ सेलेक्टेड दवाइयाँ ही ली है जो कि गर्मी में सबसे ज़्यादा इफेक्टिव रिजल्ट देती है, उनके बारे में मैं बताता हूँ। तो जो पहला स्प्रे आपको उसमें फ्लुमेंडामाइड बीस परसेंट वाली जो आती है, जिसे टाटा की टाकुमी नाम से काफ़ी ज़्यादा फेमस है, उसे डाल सकते हैं, या फिर फेम को डाल सकते हैं। फेम जो आती है बायर क्रॉप साइंस की आती है। उसके बाद अगर कभी वो नहीं मिलती है आपको तो इंडोकार्वाक्स जो आता है बीस परसेंट वाला, उसे भी आप डाल सकते हैं, उसका रिजल्ट भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। अगर डोज की बात की जाए तो फ्लुमेंडामाइड जो फेम आता है और टॉकुमी में आता है, अगर आप टाकुमी डालते हैं तो आपको 6 ग्राम प्रति पंप डालना होगा, और अगर आप फेम डालते हैं तो आपको 3 एम एल प्रति पंप डालना होगा, और अगर आप इंडोकार्वाक्स का यूज़ करते हैं तो आपको उसे 100 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से डालना होगा, जो कि काफ़ी अच्छा इफेक्टिव रिजल्ट देगी। और इसी के साथ आपको पहली बार में क्या होता है कि नरवई वाले खेत होते हैं या फिर चने वाले खेत होते हैं, तो इसमें क्या होता है कि वाइट फ्लाई जो होती है, मतलब सफ़ेद मक्खी, उसका प्रकोप भी काफ़ी ज़्यादा रहता है, इसलिए इसके साथ आप थायोमेथेक्स को मिला सकते हैं, जो कि काफ़ी सस्ता पड़ता है आपको, और इसे आपको 80 ग्राम प्रति एकड़ डालना होगा। इससे जो आपकी वाइट फ्लाई मतलब सफ़ेद मक्खी है वो भी मर जाएगी। और अगर ये आप नहीं डाल पाते हैं तो आप इसमें प्रोफेनोसाइफर डाल सकते हैं, और प्रोफेनोसाइफर अगर आप मिक्स करते हैं तो आप चार बजे या फिर शाम के समय में ही स्प्रे कराएं, ताकि ये रात भर में अपना रिजल्ट दिखाकर ख़त्म हो जाए और आपको फ़ायदा रहे। अब बात आती है कि इसके बाद हमें दूसरा स्प्रे कब करना होता है। तो आप देखेंगे कि इस समय के बाद हमारी जो पौधे होते हैं उसके ऊपर कोई विशेष इल्लियों का प्रकोप नहीं होता, और जैसे ही आप पहला स्प्रे करेंगे उसके बाद आपके पंद्रह दिन का आपको अंतराल मिल जाएगा आपको स्प्रे करने के लिए। और पंद्रह दिन बाद देखेंगे आपको तो कुछ कुछ इल्लियों का प्रकोप दिखेगा जो कि पत्तों को खाती है। उसमें विशेषता होती है हमारी हरी सेमी लूपर जो कि हमारे पत्तों को खाती है, और इसी के साथ होती है तम्बाकू इल्ली। जो moong ki fasal है इसमें सबसे ज़्यादा अगर किसी इल्ली का अटैक रहता है तो वो हमारी तम्बाकू इल्ली। और जब हमारे मूंग की अवस्था होती है तीन पत्तों से लेकर नौ पत्तों की, इस समय आपको हरी सेमी लूपर और तम्बाकू इल्ली काफ़ी ज़्यादा मात्रा में दिखेंगी, और इसी के साथ आपको सफ़ेद मक्खियों का भी प्रकोप दिखेगा और कुछ हरी मक्खियों का भी आपको प्रकोप दिखेगा।
तो इस समय भी आपको एक स्प्रे कराना होगा जो कि काफ़ी फ़ायदेमंद स्प्रे होता है और इसके बाद जो है हमारे करीब आपको पंद्रह दिन का अंतराल मिल जाएगा। इस प्रकार आप देखेंगे तो जो पहला स्प्रे है और दूसरा स्प्रे है, इसके अंदर आपका पंद्रह दिन का अंतराल रहेगा और वो दस दिन में छिटाता है तो आपकी जो फसल है वो पच्चीस दिन से लेकर पैंतीस दिन के करीब में रहती है। और इस समय आपको जो स्प्रे कराना है उसमें आपको काफ़ी जो दुकान वाले हैं वो आप कहेंगे कि आप लेवेंडा साइलाथ्रिन छिटवा लो या फिर इमावेक्टिन बेंजोइट छिटवा लो, लेकिन इन दोनों का रिजल्ट बिल्कुल भी नहीं आ रहा है क्योंकि जो टेम्परेचर है हमारी moong ki fasal का वो इतना ज़्यादा रहता है कि ये जो दवाइयाँ हैं ये एक्टिव होने से पहले ही इवोपरेट हो जाती है, मतलब उड़ जाती है और हमें बिल्कुल भी इससे फ़ायदा नहीं होता है। तो जो भी आपको किसान भाई को सलाह दे कि इमावेक्टिन बेंजोइट काफ़ी अच्छा रिजल्ट देगी उसे डाल के देखिए, तो आप बिल्कुल भी इसका यूज़ ना करें, इससे आपके पैसे ख़राब हो जाएंगे और आपको फ़ायदा भी नहीं मिलेगा। इसलिए आपका जो दूसरा स्प्रे है इसमें आपको फ्लूमेंडामाइड या फिर क्लोरोनेट्रिनिप्रोल डलवाना होगा। क्लोरोनेट्रिनिप्रोल मतलब कोराजन को जो केमिकल है उसे कहते हैं, जो कोराजन में आता है, वेस्टिग्योर में आता है और बाकी सभी कंपनियों की आ रही है, जैसे धनुका की कवर भी आ रही है, इसमें भी यही केमिकल आता है, तो ये आपको डलाना होगा। और इसी के साथ आपको एडिशनल में हमेशा थायामेथेक्स या फिर एसिडामिप्रिड या फिर इमिडाक्लोप्रिड, इन तीनों में से कोई सी भी एक चीज़ को डलाना होगा। इससे क्या रहेगा कि जो आपकी वाइट मक्खी है उसका प्रकोप आपकी फसल पे बहुत कम रहेगा और इससे जो आपका येलो मोजेक वायरस अगर आपके खेत में हो भी जाता है, बाय चांस आपने पहले ट्रीटमेंट नहीं किया हो उसके बारे में, तो ये उसको काफ़ी हद तक कंट्रोल करके रखेगा। और दूसरी जो बीमारियाँ है भभूतिया रोग, ये सभी को कंट्रोल करके रखता है और इससे हमें काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा रहता है। इसलिए आप हमेशा सफ़ेद मक्खी को मारने के लिए कोई ना कोई दवाइयों का स्प्रे ज़रूर करें साथ में। तो जो आपको इसमें क्लोरोनेट्रिनिप्रोली और फ्लूमेंडामाइड है, इनका काफ़ी कम डोज रखना है। अगर आप क्लोरोनेट्रिनिप्रोल मतलब कोराजन की बात की जाए तो इसे आपको चार एम एल प्रति पंप के हिसाब से यूज़ करना है। अगर आपका पंप पंद्रह लीटर का पानी रखता है तो आपको चार एम एल प्रति पंप के हिसाब से रखना है, या फिर अगर एकड़ की बात की जाए तो बीस एम एल प्रति एकड़ का आपको उपयोग करना है, जो कि कंपनी की मात्रा के अनुसार काफ़ी ज़्यादा कम है, लेकिन इसमें काफ़ी ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आपको मिल जाएगा। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो आप एक और केमिकल है जिसको छिटवा सकते हैं, उसका नाम है इंडोकार्वाक्स, वो भी काफ़ी अच्छा रिजल्ट देता है, लेकिन वो लंबे समय रिजल्ट नहीं। और अगर कभी ये दोनों आप नहीं डाल पा रहे हैं, जैसे आप एसिडामिप्रिड और थायामेथेक्स और इमिडाक्लोप्रिड आपको मार्केट में नहीं मिल रहा है, तो जो सिजेंटा ने एक नई कम दवाई निकाली है वॉल्यूम फ्लेक्सी नाम से, उसके अंदर ये दोनों का केमिकल कॉम्बिनेशन कंपनी से ही आ रहा है, उसे भी आप डाल सकते हैं, उससे भी आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और याद रखें आप कि फ्लूमेंडामाइड या फिर क्लोरोनेट्रिनिप्रोल ही डालें, उसके अलावा जो दूसरी दवाइयाँ हैं वो रिजल्ट नहीं दे पाएगी आपको ज़्यादा गर्मी के कारण। इसके बाद अगर आप देखेंगे तो आपकी जो इल्लियों हैं उनका प्रकोप बिल्कुल आपकी फसल पे ख़त्म हो जाएगा और जो आपकी फसल है वो करीब 45 दिन की हो जाएगी। और 45 से 35 दिन के अंदर आप देखेंगे तो आपकी जो फसल है उसके अंदर पहली फूल की अवस्था स्टार्ट हो जाएगी और इससे आपकी फसल में जो है फूल आना स्टार्ट हो।
तो जब आपके फूल और फल आने होते हैं, तब आप, आपकी फसल पे जो है दो तीन प्रकार की जो इल्लियाँ हैं वो काफ़ी ज़्यादा होती है। इसमें दो प्रकार की सेमी लूपर होती है जो कि हरे कलर की आती है और एक हल्के बैंगनी कलर की आती है और उसी के साथ एक बिहारी कामली इल्ली होती है, उसका भी काफ़ी ज़्यादा प्रकोप होता है जब हमारी फली बनने की अवस्था होती है। तो इस समय जो आपका डोज डलाना होता है वो सबसे हैवी डोज डलाना होता है, जिससे कि हमारी फसल को आप बिल्कुल भी किसी भी इल्ली को ना खाने दें और पूरी तरीके से इसे बचाया जा सके। तो इस समय जो आपको दवाइयाँ यूज़ करनी है उनका सभी का हैवी डोज आपको लेना होगा। इसमें आप फ्लूमेंडामाइड का उपयोग ना करें तीसरे स्प्रे में, क्योंकि आप दो बार फ्लूमेंडामाइड का यूज़ कर चुके हैं, इसलिए जो तीसरा स्प्रे है इसके अंदर आपको क्लोरोनेट्रिनिप्रोल यानी कोराजन का उपयोग करना चाहिए, जो कि अठारह दशमलव तीन परसेंट इसमें केमिकल आता है, जो कि रेनॉक्सीपायर द्वारा बनाया गया है। अगर आपका प्रति पंप पे इसका यूज़ की बात की जाए तो इसमें छः एम एल आपको यूज़ करना है प्रति पंप पे, और अगर एकड़ पीछे अगर आप बात करेंगे तो आपको तीस से पैंतीस एम एल के करीब आपको डालना होगा, जिससे कि आपका काफ़ी बढ़िया रिजल्ट आएगा। और उसी के साथ आपको इमिडाक्लोप्रिड या फिर थायोमेथेक्स या फिर एसिडामिप्रिड, इन तीनों में से कोई सा एक केमिकल डालना होगा। अगर इन तीनों की बात की जाए तो आपको जो थायोमेथेक्स और एसिडामिप्रिड है इसे 80 ग्राम प्रति एकड़ में डालना होगा। और अगर कभी ये दोनों आपको नहीं मिलते हैं तो आपको इमिडाक्लोप्रिड डालना होगा, जो कि 90 एम एल आपको प्रति एकड़ डालना होगा। और अगर आप सबसे इफेक्टिव रिजल्ट की बात माने इस समय अगर आपको डालने के लिए कौन सा बेस्ट रहेगा इन तीनों में से, तो मेरी सलाह रहेगी कि आप एसिडामिप्रिड डालिए, क्योंकि ये जो है ये पाउडर्ड फॉर्म में होता है और पत्तों के ऊपर जमा रहता है, इसलिए ये उड़ता नहीं है और काफ़ी अच्छा रिजल्ट दिखाता है गर्मी के समय में। इसके बाद अगर आप देखेंगे तो आपकी जो फसल है उसकी फलियां जो है वो बनने के लिए तैयार हो जाएगी और आपको फिर स्प्रे नहीं लगेगा। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि जो क्लाइमेट चेंज होता है उसके कारण आपको एक और स्प्रे कराना होता है, तो इस समय आपको जो है ज़्यादा विशेष कोई दवाई डालना नहीं होगा। इस समय फलियाँ रहती है तो आपको जो भी फली छेदक होती है उन्हें मारने के लिए दवाइयाँ डालनी होती है, तो आप उसके लिए डेल्टामेथ्रिन यानी जो डेसिस दवाई आती है बायर की उसे डाल सकते हैं, या फिर आप प्रोफेनोफॉस या प्लस साइफरमेथ्रिन डाल सकते हैं। तो ये जो नॉर्मल दवाई है इन्हें डाल के आप इनका यूज़ कर सकते हैं। आखिरी समय में ज़्यादा प्रकोप कोई होता नहीं है, और अगर आप आपको वाइट फ्लाई मतलब सफ़ेद मक्खी दिखे भी तो भी उसका प्रिवेंशन करने की कोई ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि इस समय जो है हमारी फलियाँ तैयार हो जाती है और इस समय फसल पर कोई ज़्यादा विशेष नुकसान नहीं होता। और सभी हमारे यहाँ के आसपास के किसान भाइयों से मैंने पूछा है कि किस समय कौन से इल्ली का प्रकोप होता है और उस हिसाब से मैंने ये डिटेल बनाई है। तो अगर आपको ये डिटेल सही लगे तो आप नीचे कमेंट ज़रूर करें कि ये बिल्कुल सही है, या फिर अगर आपको गलत लगे तो आप यह भी कर सकते हैं कि ये गलत है, तो मेरे को भी पता चल जाएगा कि हमें जो किसान भाइयों ने सलाह दी थी वो सही है या नहीं है। तो इस बारे में फिर अगली जो वीडियो बनाऊँगा उसमें मैं इंप्रूवमेंट कर सकूँ। तो यही सब कुछ है मूंग की इल्लियों के बारे में। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।